भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि जो मनुष्य तड़कीले, भड़कीले और खर्चीले जीवन में गौरव मानता है और ऐसे जीवन को आवश्यक तथा सुख का कारण समझता है, वह वस्तुतः बेसमझ है और उसे कभी सुख नहीं मिल सकता। फिर कहते हैं कि मैं शरीर हूँ, शरीर हूँ कहता है। जब तक जीव यह मानता रहेगा तब तक करोड़ उपाय करने पर भी शाश्वत सुख, शांति तथा परमानंद की प्राप्ति नहीं होगी। फिर कहते हैं कि जिसको अपनी स्थिति में संतोष है वह दूसरों को ऐश्वर्य की उन्नति देखकर जलता नहीं, न कभी वैसा बनने की आकांक्षा ही करता है, इसलिए वह सदा सुखी रहता है। यदि मनुष्य प्रसन्न भी हुआ तो वह क्या देगा? क्या वह तुम्हारे अभाव की निवृत्ति कर देगा? जो स्वयं अभावग्रस्त है, जो स्वयं तृष्णा के मारे व्याकुल है, जो खुद कामना की आग से जल रहा है, वह तुम्हारे अभाव की निवृत्ति किस किस वस्तुओं को देख कर कर देगा? वह तुम्हारी तृष्णा को कैसे शांत कर देगा? और वह तुम्हारी कामना की आग को कैसे बुझा देगा? याद रखो, जो स्वयं भिखमंगा हो वह कैसे किसी को भिखारी के भिखारीपन को हर सकता है?